Language, भारत की आधिकारेक भाशाईं कौन सी है? भारत की आधिकारेक भाशाईं कौन सी है? कि सम्विधान की आठवी अनुसुची में भारत की आधिकारेक भाशाओं को सुची बद किया गया है. हालांकि देश भर में सेकड़ों भाशाएं बोली जाती हैं, लेकिन आठ्वी अनुसुची में कुर्बाइस भाशाओं को आधिकारेक भाशाओं के रूप में मान्यता दी गई है जबकि इन्वे से 14 भाशाओं को पहले संविधान में शामिल किया गया था, बाकी भाशाओं को बाद के संशोधनों के माध्यम से संविधान में जोड़ा गया था भारत की आधिकारिक भाशाएं असमिया यह भाशा ज्यादातर पुर्बोततर राजय असम में बोली जाती है और इस शेत्र के संपर्क भाशा के रूप में भी कार्य करती है इसे 23 लाख से ज्यादा लोग बोलते हैं बंगाली इस एक बंगला के नाम से भी जाना जाता है इस आधिकारिक भाशा को लगभग 300 मिलियन लोगों द्वारा बोला जाता है इसके अतिरिक्त यह बंगलादेश की आधिकारिक और राश्ट्रिय भाशा भी है गुजराती यह भाशा गुजरात में आधिकारिक भाशा है साथ ही साथ दादरा और नगर हवेली और दमन और दीव के केंदर शासत प्रदेशों में भी यह भाशा 55.5 मिलियन से अधिक लोगों द्वारा बोली जाती है हिंदी, यह भाशा उत्तरी, मध्ध, पूर्वी और पश्चिमी भारत में बोली जाती है इसके अतिरेक्ट, यह भारत सरकार की दो आधिकारिक भाशाओं में से एक है और लगभग 322 मिलियन वक्ताओं द्वारा बोली जाती है कन्नल, कन्नल एक द्रवेर भाशा है जो ज्यादातर भारत के दक्षिनी क्षेत्र में करनाटक के निवासियों द्वारा बोली जाती है यह 2011 तक लगभग 43 मिलियन लोगों द्वारा बोली जाती है कश्मीरी, यह 2020 में जम्मू और कश्मीर के केंदर शासत प्रदेश की आधिकारिक भाशा बन गई और ज्यादातर इस क्षेत्र के लोगों द्वारा बोली जाती है भाशा के लगभग 7 मिलियन बोलने वाले हैं कौनकनी, यह ज्यादातर कौनकन क्षेत्र में बोली जाती है, जिसमें गवग और कुछन्य राज्यों के तचियक शेत्र शामिल हैं यह लगभग 2.3 मिलियन लोगों द्वारा बोली जाती है मल्यालम, मल्याली लोगों द्वारा बोली जाने वाली यह भाशा केरल, लक्षदवी, पुडुचेरी में बोली जाती है और दुनिया भर में 34 मिलियन लोगों द्वारा बोली जाती है मनिपुरी इसे मेटी या मीटी के रूप में भी जाना जाता है यह भाषा पूरबोत्तर राज्य मनिपुर में बोली जाती है और दुनिया भर में लगभग 1.8 मिलियन बोलने वाले हैं और वर्तमान में युनेस को द्वारा कमजोर भाषा के रूप में वर्गी कृत किया गय मराठी, महराष्ट्रा राज्य में बोली जाने वाली, इसमें 83 मिलियन वक्ता हैं, जो इसे हिंदी और बंगाली के बाद देशी वक्ताओं के मामले में तीसरा बनाता है नेपाली, नेपाल के मूर निवासी, नेपाली पूर्बोत्तर शेत्र में नेपाली समुदाई की उपस्थिती के कारण भारत की बाईस अनुसूचित भाशाओं में से एक रहा है पुडिया, यह ओरिसा में, पश्चिम बंगाल, जार खंड और चत्तिसकर के कुछ हिस्सों में दुनिया भर में लगभग 35 मिलियन लोगों द्वारा बोली जाती है पंजाबी, भारत और पाकिस्तान दोनों में पंजाब के लोगों द्वारा बोली जाने वाली, पंजाबी भारतिय उत्महद्वीप में तीसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली मूल भाशा है व्यापक पंजाबी डायस्पोरा के कारण विदेशों में बोलने वालों की एक महत्वपूर्ण संख्या भी है संस्क्रिप्ट यह प्राचीन भाषा हिंदू धर्म और हिंदू दर्शन की पवित्र भाषा के रूप में कार्य करती थी सिंधी सिंधी एक इंडो आर्यन भाषा है जो पश्चिमी भारतिय उप महाद्वित के प्राचीन सिंध शेत्र में सिंधी लोगों द्वारा बोली जाती है यह अभी भी 2011 की जंगर्ना के अनसार एक दशमलव 6-8 मिलियन लोगों द्वारा बोली जाती है तमिल, तमिल एक शास्त्रिय द्रवेड भाषा है जो दक्षिन एशिया के तमिल लोगों द्वारा अपनी पहली भाषा के रूप में बोली जाती है तमिल में 75 मिलियन बोलने वाले हैं और यह दुनिया की सबसे लंबे समय तक जीवित शास्त्रिय भाषाओं में से एक है तेलुगू, तेलुगू एक ग्रवेड भाषा है जो ज्यादातर आंध्रप्रदेश और टेलंगाना, भारत में तेलुगू लोगों द्वारा बोली जाती है, जहां यह आधिकारेक भाषा भी है इसे लगभग 82 मिलियन लोग बोलते हैं उर्दू, पूरे दक्षिन एशिया में बोली जाने वाली, उर्दू में लगभग 230 मिलियन बोलने वाले हैं डॉट, बोडो, बोडो, बोरो के रूप में भी जाना जाता है एक चीन तिब्बती भाषा है जो पूरवोत्तर भारत, नेपाल और बंगाल के बोरो लोगों द्वारा बोली जाती है इसमें लगभग 1.4 मिलियन स्पीकर हैं डॉट, संथाली, मुख्य रूप से असम, बिहार, जारखंड, मिजोरम, ओरिसा, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल में बोली जाने वाली, संथाली लगभग 2.6 मिलियन लोगों द्वारा बोली जाती है मैथिली, मैथिली नेपाल और भारत के कुछ हिस्सों में बोली जाने वाली एक इंडो आर्यन भाशा है क्योंकि यह भारत में बिहार और पुर्बोत्तर जारखंड में बोली जाती है वर्ष 2000 तक इसमें 33.9 मिलियन बकता थे कर दो जाती है झाल झाल